हेलो फ्रेंज वेलकम टू मै चैनल न्यू आइडियल किचेन आज मिले के आपके लिए सुपर टेस्टी और हेल्दी पनीर और स्प्राउट्स का चिल्ला इसके लिए हमने सबसे पहले लेली 200 ग्राम पालक पालक को काटके चितरे से दो लिया है तो हम फिर हमने लिया है एक इं चोटी है इसलिए हमें दो से तीन बार इसको पीछना पड़ेगा इसका हमें बारिक पेस्ट नहीं बनाना है बिल्कुल दर दरा सा रखना है और यह शेयत के लिए बहुत ही ज्यादा परपूर और शेयत से बरपूर होता है और डाइट वाले भी इसको खा सकते हैं जिवमा में हमने दाही मिक्स कर लिए है कंसिटेंसी हमें फ्लोइंग रखनी है तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसनाती है तो मेरे चैनल को लाई से रो सब्सक्राब जूरू किए और मुझे मोज और इस्टाग्राम पर फोलो किजे और हां कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मैं अब इन सब चीजों को हम मिक्स कर लेंगे और यह देखिए कंसिटेंसी में आपको दिखा देती हो में कैसी चाहिए है यह देखिए देखने में ही यह कितना स्वादिष्ट और अच्छा लग रहा है अब इसमें डाला एक चमच नमक और फिर हमने गैस पर रख लिया एक न और एक एक बूंट तेल डालकर हमने इसे एक परसे पका लिया अब हम इसको फूरी देर के लिए पलट दिल उपर से भी हलका सा हम पोई लिए अब इसमें हम करेंगे फिलिंग फिलिंग से पहले हम इसमें लगाएंगे सेजवाद सोस आप अपनी पसंद के अरुशाद जो आप लगा सकते हैं अब इस पे उपर से डाल दिया हम पनीर का बनाया हुआ मिक्सचर है फिलिंग आप अपनी पसंद के अन्षार वेजिटेबल की पनीर किया किसी भी चीज की डाल सकते हैं और फ्रेंड्स और यह देखिए हमारे टेस्टी हेल्दी और सुपर हेल्दी हमार इस्टाग्राम और फेस्बूप पर फोलो कीजिए थेंक यू